लोगसभा चुनाओं में हार के बाद उत्राखंट कॉंग्रेस समिक्षा बैठक कर रही है जिसमें फैक्ट फाइंडिंग कमीटी के सदस्य पी एल पुनिया तीन दिवसी दौरे पर उत्राखंट पहुंझे है आपको बता दे कि शनिवार को समिक्षा बैठक का तीसरा दिन है महीं दूसरे दिन टेहरी आरिद्वार और पौड़ी गरवाल की शमिक्षा बैठक हुई थी महीं बैठक की जानकारी देती हुए कॉंग्रेस प्रदेश अद्यक्ष करन महरा ने कहा कि दिखाई दे रहा है कि लोगसभा चुनाओं में हार के परिराम आने के बाद जब उप चुनाओं जीती है इससे एक मिथक टुटा है उन्होंने कहा कि आज देश के पास ऑप्चन है राहुल गांधी आने वाले 27 और 29 के चुनाओं में भी कॉंग्रेस सरकार बनाने जा रही है देखें कोई भी चीज अगर पार्टी है कापांट करता है तो वो बलेग ले करता है और यह हकीकत भी है कि चुनाओं के दो मेहने के अंदर आप बाई एलेक्शन हर गए और इसका मतलब यह है कि जब बीजेपी को हम बाई एलेक्शन हरा सकते हैं तो हम पांचु लोगसभा सीड भी जीत सकते थे क्योंकि जनता में आग्रोश था बीजेपी को लेका और कारेकरता अच्छे से काम करता है इसलिए हम बाई एलेक्शन जीत वाए और पिछले 14 बाई एलेक्शन का रिकॉर्ड है कि सत्ता पक्सी जीता है विपक्स कभी बाई एलेक्शन नहीं जीता है दो साल के सासन के कारे काल की बाद भी बीजेबी का दो साल का सासना और है, उसके बावजूद भी कॉंगरिस के साथ्छीओं को जन्तारे चिता है। इसका मतब जन्ता में एक महौल था जनारण के हाथ में पर जिस तरीके का ट्रेंड चल रहा है और लोग नाराज है जिस तरीके से राहूल गांधी जी परफॉर्म कर रहे है अजे लीडर उपकोषिशन आज हरा आदमी राहूल गांधी को सुनना चा रहा है और राहूल गांधी को सीरसली ले रहे है तो इसका मतलब यह है कि कहीं ना कहीं अब लड़ाई अच्छी होगी और 27 में हमारी भी वापसी होगी मुझे लगता है मिड़ तर्म में भी कॉंग्रेस की गोर्मेंट सेंडर में बन सकती है या फिर जो आगे 29 के सुदा उसमें कॉंग्रेस की सरकार लेट्स सरकार जो है वो देश में पती है